तो जब भी हम साइंस एवं टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो सबसे पहले नाम आता है NASA, जिसने खुद संस्कृत भाषा को साइंटिफिक लैंग्वेज माना है। तो चलिए इसको हम प्रूव करते हैं। जुलाई उन्नीस सौ सतासी को फॉर्बिस नाम की एक मैगजीन पब्लिश हुई, जिसमें लिखा था Sanskrit is a most convenient language of computer software programming, यानी कि कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग के लिए संस्कृत सबसे सटीक भाषा है। और उसी पत्रिका में लिखा था कि NASA के वैज्ञानिक संस्कृत के आधार पर सिक्स एंड सेवन जनरेशन के कंप्यूटर बनाने में लगे हुए हैं। और कुछ समय बाद NASA ने खुद ही सामने से आकर बताया कि संस्कृत भाषा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए सबसे सटीक भाषा है। और
दोस्तों, आजकल तो ये ट्रेंड चल रहा है किसी भी अंधविश्वास का पोल कल्पित कल्पना को NASA से जोड़ने का, क्योंकि NASA का नाम लेने से उस मिथ पर ऑथेंटिसिटी की मुहर लग जाती है। चलिए आज इस कहानी का भी विश्लेषण कर लेते हैं जो कि रियल इंडियंसन ने सुनाई है। सबसे पहले तो इन भाई का सोर्स देख लेते हैं। सोर्स के लिए इन्होंने कोई पोस्ट दिखाई है जिसमें लिखा है कि जुलाई उन्नीस सौ सतासी में फोर्ब्स मैगजीन में एक न्यूज़ पब्लिश हुई, जिसके अनुसार संस्कृत कंप्यूटर सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग के लिए सबसे अधिक कन्वीनियंट लैंग्वेज है और NASA के वैज्ञानिक संस्कृत भाषा के आधार पर सिक्स और सेवन्थ जनरेशन के सुपर कंप्यूटर बना रहे हैं। और आप इस पोस्ट में थोड़ा सा नीचे की तरफ आएंगे तो आपको उस पोस्ट के सोर्सेज के बारे में लिखा दिखाई देगा, जिसमें दो रैंडम वेबसाइट का नाम लिया गया है, ऑल वॉइसेस डॉट कॉम और इंडियन चाइल्ड डॉट कॉम। तो अभी आप अनुमान लगा सकते हैं कि ऐसे रैंडम वेबसाइट से आने वाली इन्फॉर्मेशन कितनी ज़्यादा रिलायबल और ऑथेंटिक होगी। चलिए अभी बात करते हैं फोर्ब्स मैगजीन की। फोर्ब्स मैगजीन एक बिजनेस और फाइनेंस मैगजीन है और उसमें कभी कोई ऐसा न्यूज़ आर्टिकल पब्लिश नहीं किया गया और स्वयं NASA ने भी कभी भी ऑफिशियली ऐसा स्टेटमेंट नहीं दिया जो कहता हो कि संस्कृत प्रोग्रामिंग के लिए सबसे सटीक भाषा है। तो रियल इंटेंशन यहीं पर एक्सपोज हो गए, क्योंकि ना ही इनका सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन रिलायबल है और इन्होंने जिस फोर्ब्स मैगजीन के न्यूज़ आर्टिकल की बात करी वह भी फर्जी निकला। परंतु अब हम इस पर बात ही कर रहे हैं तो मैं आपको उस सोर्स के बारे में भी बता देता हूँ जहाँ से अफवाह फैले कि NASA ने कहा है संस्कृत प्रोग्रामिंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए सबसे सटीक भाषा है। तो बात है सन उन्नीस सौ पचासी की, जब NASA के एक कंप्यूटर साइंटिस्ट ने एआई मैगजीन में एक आर्टिकल पब्लिश किया जिसका नाम था knowledge representation in Sanskrit and artificial intelligence. तो जैसा कि टाइटल से पता चल रहा है कि यहाँ पे नॉलेज रिप्रेजेंटेशन की बात करी जा रही है, ना कि प्रोग्रामिंग करके एआई सिस्टम्स को बनाने की। नॉलेज रिप्रेजेंटेशन और प्रोग्रामिंग दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। प्रोग्रामिंग का अर्थ है ऐसे कोड अथवा इंस्ट्रक्शन का उपयोग करना जो कि कंप्यूटर एग्जीक्यूट करके कुछ स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म कर सके, और ये इंस्ट्रक्शन काफ़ी ज़्यादा प्रिसाइज और स्पेसिफिक होते हैं जिसका उपयोग हम सॉफ्टवेयर सिस्टम्स और एआई सिस्टम्स को बनाने में करते हैं। और वहीं दूसरी तरफ एआई के संदर्भ में नॉलेज रिप्रेजेंटेशन का अर्थ है कि नॉलेज अथवा इंफॉर्मेशन को ऐसे वे में प्रेजेंट करना जो कि एआई अथवा कंप्यूटर द्वारा आसानी से समझा जा सके। उदाहरण के लिए हम चैट जीपीटी को देख सकते हैं, या एक एआई है जिसको हम अपनी मानवीय भाषा में इंस्ट्रक्शन देकर इसे टास्क परफॉर्म करवा सकते हैं। तो जब हम चैट जीपीटी को कोई इनपुट देते हैं किसी प्राकृतिक भाषा जैसे कि इंग्लिश में, तो चैट जीपीटी उसको समझकर हमें रिस्पॉन्स देता है। चैट जीपीटी को अपनी भाषा अर्थात प्राकृतिक भाषा में इनपुट देना ही नॉलेज रिप्रेजेंटेशन कहलाता है। तो Rick Briggs ने अपने पेपर में यही कहा है कि एआई में नॉलेज रिप्रेजेंटेशन के लिए नेचुरल लैंग्वेज अर्थात प्राकृतिक भाषाओं जैसे कि इंग्लिश, फ्रेंच, चाइनीज़, संस्कृत और लैटिन आदि का प्रयोग कर सकते हैं। अपने इस स्टेटमेंट को डिमॉन्स्ट्रेट करने के लिए उन्होंने संस्कृत को एज अ एग्जाम्पल प्रस्तुत किया है और आर्ग्यू करने का प्रयास किया है कि हम नॉलेज रिप्रेजेंटेशन के लिए प्राकृतिक भाषाओं का प्रयोग कर सकते हैं। उन्होंने यह कहीं भी नहीं कहा कि नॉलेज रिप्रेजेंटेशन के लिए संस्कृत सबसे सटीक भाषा है और इसका सबसे बेहतर एग्जाम्पल है आज के एआई। अगर वास्तव में संस्कृत ही सबसे सटीक भाषा होती तो आज Rick Briggs के एआई मैगजीन में पेपर पब्लिश हुए पैंतीस वर्ष से अधिक हो गए हैं, परंतु आज तक कोई भी ऐसा एआई सिस्टम, ऑपरेटिंग सिस्टम अथवा सॉफ्टवेयर नहीं बना जिसे संस्कृत भाषा में प्रोग्राम किया गया हो, और ना ही हम चैट जीपीटी जैसे एआई सिस्टम्स में नॉलेज रिप्रेजेंटेशन के लिए संस्कृत भाषा का प्रयोग करते हैं। और सबसे मुख्य और आखिरी बात, हालांकि Rick Briggs NASA में एक कंप्यूटर साइंटिस्ट थे, परंतु उन्होंने यह जो पेपर लिखा वो इंडिविजुअल रूप से लिखा। NASA ने इसे कभी भी ऑफिशियली स्वीकार नहीं किया, तो यह बोलना कि ये NASA की रिसर्च अथवा रिपोर्ट है वो भी एक मूर्खतापूर्ण कार्य है। That's why I always say don't believe in something blindly. और जिसे भी Rick Briggs का यह पेपर पढ़ना हो तो मैं आई मैगजीन की वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। धन्यवाद।